कभी आपने सोचा है कि एक ऐसा दिन जिस दिन महिलाएं घर से, माँ, बहनें, बेटियां, कोई भी घर से बाहर निकलने में डरती हैं, एक ऐसा दिन जिस दिन राज्य परिवहन निगम अपनी बसों को बंद करने पे मजबूर हो जाता है, एक ऐसा दिन जिस दिन जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो बंद करना पड़ता है, मजबूरन बंद करना पड़ता है। ये खबरें देखिए। एक ऐसा दिन, आप उसे त्योहार कहते हैं। त्योहार किसकी हार है ये? सोचिएगा कभी, किसकी हार होती है इसमें? आखिर कौन हारता है? सात तारीख को एक महिला जलाई जाएगी जिसका नाम होली है, और आठ तारीख को वुमेन्स डे यानी कि महिलाओं पर केंद्रित एक दिन मनाया जाएगा। दोनों दिन मनाया जाता है। कह, कहते हैं ना कि मतलब होली है, होली है और बुरा ना मानो मानो होली है, या फिर हैप्पी होली। अगर होलिका नाम की वो महिला अपने भतीजे प्रहलाद को लेकर गोद में बैठी थी और वो खुद जल गई, प्रहलाद बच गया, तो हैप्पी तो प्रहलाद होना चाहिए ना, हैप्पी होली क्यों होती है? कभी सोचा है आपने? कोई तो ऐसा त्यौहार हो जहां पर किसी प्रकार का नुकसान ना हो, ये बताने की ज़रूरत ना पड़े कि आप हुड़दंग ना करें या फिर आप पर्यावरण का नुकसान ना करें। कोई तो ऐसा त्यौहार हो जिसमें व्यक्ति की जेब का खर्च, यानी कि वो आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से, पर्यावरण के रूप से, तमाम दृष्टिकोण से कोई तो ऐसा त्यौहार हो जहां पर नुकसान न हो। ढूंढ के निकालिएगा कभी आप। बचपन में एक गांव में जहां हम रहा करते थे, उड़ीसा का वो बॉर्डर था, छत्तीसगढ़ का अंतिम वो गांव था रायगढ़ ज़िले का, वहां पर होली के दिन, ख़ास तौर से इस दिन जो है, पूरी जो बस्ती की जो टोली आती थी, लोग आते थे गांव के, वो लोगों को उठा उठा के कीचड़ में डाल दिया करते थे और खूब खुश हुआ करते थे। एक तरह से किसी को अपमानित करके खुश होने का ये त्यौहार माना जाता है, जिसमें बहुत ज़्यादा अपमानित होती है महिलाएं, जिनको डर लगता है घर से बाहर निकलने में। ऐसा नहीं कि पुरुषों को इसमें अपमानित नहीं किया जाता, वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा अपमानित किया जाता था। जब ये सब देखकर मन व्यथित होने लगा तो हमने कोशिश की कि कुछ बदला जाए, कुछ परिवर्तित किया जाए, और उस गांव में हमने परिवर्तन की एक लहर डालने की कोशिश की। और हुआ यूं कि हमने उस दिन को महामूर्ख दिवस घोषित करके उस दिन जो है हमने कुछ इस तरह से प्लान किया कि लोग कीचड़ों की होली ना खेलें और इस तरह से लोगों को अपमानित ना करें, कुछ सार्थक काम करें और लोगों से कविताएं और चुटकुले इस टाइप की चीज़ें सुनाकर एक जगह पे इकट्ठा करके लोगों को मिठाइयाँ, ये तमाम सारी चीज़ें जो है वो, ये कोशिश की गई कि भाई जो बुरा जो पहलू है उसका वो कम कम से कम कुछ तो घटे, कुछ तो कम हो, और वो हुआ परिवर्तन। हमने स्कूली दिनों में एक नाटक खेला था जिसका नाम है हिरण्यकश्यप मर्डर केस। इस नाटक को खेलते समय हमें हमें बहुत मज़ा आया, लेकिन साथ में एक संदेश भी था, मर्डर केस, यानी हिरण्यकश्यप का किस तरह से मर्डर हुआ। हिरण्यकश्यप एक राजा जो कि यूपी के हरदोई ज़िले का माना जाता है, वो कभी वहाँ पे हुआ करता था। एक माना जाता है कि जब बहुजनों का एक राजा था, तो हरदोई जिसे हरिद्रोही यानी कि ईश्वर का ये द्रोह करता था, ईश्वर को नहीं मानने वाला एक राजा था। और चूँकि आर्य जो थे वो बाहर से आए थे, बाहर जो आर्य थे वो उसको कब्जाना चाहते थे, और इस चक्कर में उन्होंने उसकी जो पत्नी थी उसको अपने मोहजाल में फंसा लिया और उसके माध्यम से वो उसने उन्होंने हिरण्यकश्यप को मारने का पूरा एक पूरा षड्यंत्र रचा। और साथ ही जो उसकी बहन जो होलिका जो बहुत ही खूबसूरत थी उसको भी उन्होंने बलात्कार करके मार डाला। चूँकि ये सारी घटना इसलिए हुई क्योंकि जो इनका जो बच्चा था प्रहलाद, वो इनके चंगुल में फंस गया था। उसे हिरण्यकश्यप राजा ने पढ़ने भेजा था गुरुकुल, लेकिन वहाँ पे तमाम ये जो ब्राह्मण जो कि बाहर से आए हुए लोग, इन लोग वैसे भी अपने साथ तमाम जो नशे की चीज़ें, सुरापान, ये सारी चीज़ें लेकर आए थे बाहर से, और इन्होंने उसे उसमें फंसा लिया और वो पूरी तरह से नशेड़ी गंजेड़ी हो गया। राजा नहीं चाहता था कि बच्चा इस प्रकार से बिगड़े, उसने उसे सज़ा दी, सज़ा के तौर पे बाहर रखा, लेकिन फिर भी वो नहीं सुधरा, बल्कि उनके चंगुल में बुरी तरह से फंस गया। लेकिन ये जो होलिका थी, ये उसकी प्रहलाद की माँ के कहने पे उसे कुछ खाना या कुछ चीज़ें देने जाया करती थी, और वहीं पर उन लोग, उस प्रहलाद के जो दोस्त थे, जो नशेड़ी गंजेड़ी दोस्त थे, उन्होंने उसे पकड़कर उसका बलात्कार किया और उसे उसका एक तरह से उसकी हत्या कर दी। और इसमें बताया गया कि वो जल गई और तमाम सारी कहानियाँ जो गढ़ दी गई, बहुत सारी बातें हैं इसमें। और फिर राजा ने अपनी बहन होलिका को ढूंढवाया, तब पता चला कि उसको तो लोगों ने मार डाला है। तब राजा ने वहाँ जो एकत्र हुए थे उन लोगों को ढूंढ ढूंढ के, पकड़ पकड़ के उनके माथे पर लिखवा दिया कि ये लोग अवीर हैं, यानी कि ये लोग कायर हैं। हिंदी साहित्य में एक शब्द होता है वीर। वीर का अर्थ होता है कि वो बलवान होता है, वो साहसी होता है, लेकिन उसमें अ लगा दिया जाए तो वो अवीर हो जाता है। तो यहीं से हरदोई से शुरू हुई थी अबीर, यानी कि अवीर लगाने की परंपरा। बट इस कहानी में एक खास बात यह है कि कहा जाता है ना कि वो होलिका उससे गोद में लेकर बैठी थी और वो तो जल गई, लेकिन प्रहलाद उसमें से बचकर निकल गया। और फिर ये कहा जाने लगा कि हैप्पी होली। अब बताइए, प्रहलाद बच गया तो हैप्पी प्रहलाद होना चाहिए ना, हैप्पी होली क्यों होती है? बहुत सारी बातें हैं। हम अभी महिला दिवस मनाने जा रहे हैं और दोनों चीज़ें एक साथ आ गई हैं। आप देखिए ना, ये अखबार में छपी इस रिपोर्ट के अनुसार भारत के शहरों में आधी महिलाएं रोज घरों से बाहर नहीं निकलती। कारण? क्योंकि माहौल खराब है। भारत के शहरी इलाकों में रहने वाली महिलाओं में असुरक्षा की भावना इस कदर बढ़ गई है कि वो तब तक घरों से नहीं निकलती जब तक बहुत ज़रूरी न हो। राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के TUS टाइम यूज सर्वे के मुताबिक भारत के शहरों में तिरपन प्रतिशत यानी कि आधी से ज़्यादा महिलाएं अपने घरों से रोज़ बाहर नहीं निकलती। आप अखबारों में जब पढ़ेंगे होली के समाचारों में तो कहा जाता है चारों तरफ होली की धूम है और बाजारों में रौनक है। हर त्यौहार बाजार से जुड़ा हुआ है और इसमें खरीदार कौन है और विक्रेता कौन है, इसे आपको समझने की ज़रूरत है। दो दिन इस बार त्यौहार आ रहा है। ये जो त्यौहार जिसे कहा जाता है तुम्हारी हार, ये दो दिन हारेंगे आप, क्योंकि सात तारीख को भारत के आधे हिस्से में और आठ तारीख को भारत के आधे हिस्से में ये व्यापार होने वाला है, तरीके से व्यापार होने वाला है। और ये सारी जो चीज़ें हैं इस तरह से होने वाली है। आपको समझना है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है और थोड़े तर्क शक्ति से इन तमाम चीज़ों को अगर समझेंगे तो निश्चित रूप से अपने पूर्वजों के हत्यारों के त्योहारों को मनाने में थोड़ी हिचक तो होगी। जब पूर्वजों के बारे में पढ़ेंगे समझेंगे तब कहीं जाकर पढ़ना ज़रूरी है। डॉक्टर बाबा साहब आम्बेडकर का ये कोट भी याद रखिएगा।